इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड्स कि आप realme phone में display app update dot setting को कैसे बंद कर सकते हैं और इस सेटिंग को बंद करने से क्या होता है। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, होता क्या है कि जब आपके फ़ोन में display app update dot setting on रहता है तो फ्रेंड्स उसके बाद आप प्ले स्टोर में जाकर अपने फ़ोन में किसी भी ऐप्स को अपडेट करते हैं तो फ्रेंड्स अपडेट होने के बाद उस ऐप्स के नीचे आपको यहाँ ये ग्रीन कलर में एक डॉट शो करने लगता है। और फ्रेंड्स जब तक आप उस ऐप को अपडेट कर देने के बाद ओपन नहीं करते हैं तब तक फ्रेंड्स आपके उस ऐप के नीचे यहाँ ये ग्रीन कलर में एक डॉट शो करता रहता है। तो फ्रेंड्स अगर आप ये चाहते हैं कि ऐप को अपडेट करने के बाद यहाँ ये ग्रीन डॉट शो नहीं करे तो फ्रेंड्स जब आप उस सेटिंग को ऑफ कर देंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ये ग्रीन डॉट शो नहीं करेगा। तो आप उस सेटिंग को कैसे बंद कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए आपको चले जाना अपने realme mobile phone के सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा home screen and lock screen का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको नीचे आना है। नीचे आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा display App update dot का। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ से इस सेटिंग को ऑफ कर देना है। तो आप ये सेटिंग जैसे ही ऑफ कर देंगे उसके बाद आप किसी भी ऐप को अपडेट करेंगे तो फ्रेंड्स आपको उस ऐप के नीचे वो डॉट शो नहीं करेगा जो कि उस सेटिंग को ऑन रहने के बाद किसी ऐप को अपडेट करने के बाद शो करता है। तो इस तरीके से आप realme mobile phone में display app update dot setting को ऑफ कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे ये वीडियो पसंद आया है इसको लाइक कर दीजिए और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।